कार दोस्तों आज की वीडियो में अपने विजिट एक बार फिर गाव गुडाना जहां हम मुलाकात करेंगे जितेंदर भाई जी से तो यहां मेरी पहले भी काफी वीडियो जो है आपको देखने को मिली होंगी तो काफी अच्छे पसुधन ये रखते हैं अच्छी डिटेल बताते हैं और जो इनके जो डिलिंग का जो मेथड है उससे भी आप रूबरू होंगे तो जितेंदर भाई जी का मानना है कि कोई भी हमारे पसुधन को यह दी खरीदने का इच्छुग है तो वो जो है दो से चार टाइम मिल्किंग करके ही जो हमारे पसुधन खरीदे हैं तो उसी को हम जो है अच्छा मानते हैं तो आज की वीडियो में हम स्यांदार पांच बफैलो जो हो देख पाएंगे जो की बायर्स के लिए अविलेबल है जो की वीडियो सुरू करते हैं और मिलते हैं जीतेंदर जी से और जानते हैं कि पसुधन के डिटेल तो जीतेंदर जी नमस्कार नमस्कार सर तो सर जैसा कि कि आपने बताया कि पांचो जो पसुद है बाइर इसके लिए अविलेबल है तो इसकी कुछ डिटेल बताएं विवर्स सर जी यह आज यह साथ से आठ दिन की ब्याई हुई है और आज दूद इसमें लग बगए है सोड़ा लिटर के आसपास लेकिन आप माननों 15 लिटर के आ पादाई और कपेस्टी मानता हूं मैं इसकी लग बगए अठारा लिटर से उपर उपर गी अठारे लिटर फैस्ट लेक्टेशन में काफी श्यांदार है और वैसे जो आप यहां जो अंदाजा लगा सकते हैं अडर का दो साइज है थनों की बनावट है अडर का दू डवल तो जैसा कि आप यहां इसके नीचे जो फिमेल का फिर वो देख पाएंगे सर ने बताया है कि इसका जो सायर है वो कोई नूर बोल्ड जो है वो इसका रहा है तो सर बायर्स के लिए आप यह अवलेबल करवा रहे हैं तो क्या प्राइस ने जाप इसकी रखना चाहेंगे इ किया कि है कि लिए कमके कम और उपर जाएं कितनी बार करो मिल्किंग च्वार में कोई तकलिप नहीं लेकिंग सभा दो 20 बटाय कि कोई इसमें सब्स्राइब तो आप पहले चार टाइम मिल्किंग करें उसके बाद ही जो है पसुदन तो आपने देखा पहला पसुदन अब हम कौर करेंगे दूसरा पसुदन देख पाएंगे बफैलो नमबर सेकेंड आप सिंग चेरे से बोली स्ट्रेक्टर से अडर साइज से थनों की बनावट से पू है और आज यह 21-22 दिन की ब्याई हुई है और इसके निचे कटड़ा है यह कटड़ा इसके निचे आप देख सकते हैं मेल काफ है इसके सायर की कोई जानकारी से पंचाती बुलका जी इसका सायर शर ने बताया है तो क्या प्राइस रेंज में आप यह अविलेबल कर वाएं तो काफी श्यांदार तो इसके साथ हम तीसरा पसुद अंजहों का और करें वफेलो नमबर तीन आप देख सकते हैं सेंग चरेशन बोडिस टेक्टर आडर साइज काफी अच्छा दो डेलोप्रेंट हाप नहीं देख पाई हूंगे थोनों का गैप आप देखिए थोनों की सब्सक्राइब तो सर इसके बारे में कुछ बताएं यह सर सेकंड लेक्टिसिन में है जी आज यह सटे दिन की ब्याई है जी और आज दूद है इसमें लग बगए 11-12 लिटर जी और फैस्ट लेक्टिस ने इसने साधे पंद्रे लिटर दूद निकाल रखे हैं पहली ब्या आपके सायर के बारे में जानकरी अगले ने मेरे को दो बार बताया दा कि वही एक तो पंचाती बूल से और एक अचल दी भी है के बूर्मेंट सिम्मन से रख वाया हाजी तो यह नहीं पता कर सकते हैं आम प्रशला कौन से से ओंद्र यह कंफरम नहीं है जी पूई बात नह आप यहां देख सकते हैं सेकिंड टाइब गफेलो जिसकी मिल्क कैपस्टी सर्ने बताई है 17 लिए तो आप देख सकते हैं स्यांदार कट काथी काफी अच्छी है अटर साइज आप देख सकते हैं थनों के बनावत और गयव काफी अच्छा है तो क्या प्राइस रिंज में है जो हम कवर करें तो इसकी कुछ डिटेल भी बताएं यह सर फैस्ट लेक्टेशन के लिए प्रेग्नेंट है अब और नहीं की है काविन नहीं की है और यह इसका टाइम है तीन शे चैर दिन का है अभी बकाया है और दो दात कट्डी है यह दो दात में है हाँ यह देख लो कि आपने हाँ दो दात में जो पसु दन्हों प्रेग्नेंट है और काविन जब्दी ही जो होने वाले है तो सर बाकी यह दी हम डिटेल की बात करें तो इसके मदर रिकोर्ड का भी कुछ आप जानते है इसकी मदर जिससे मैं पर्चेज करके लिए हूं उसी के पास है वह पांच वीवा डिलिवरी कर रही है जी उसने फैस्ट टाइम में सोड़ा लिटर दू दे रख्या है जी और अब चौत्थे टाइम पे में फोर्स लेक्टेश में उसने साथे चोबिश दू निकाल रख्य हाँ और इसकी बैन ने 17 लिटर दू निकाला है फैस्ट टाइम में जी तो मैं यह सोच रहा हूं कि मैं लुट्स मैं क्या सकता हूं जी तो दे प्लस करने की उमीदे मेरी तो बाकि आप जो है आप चलती को देख पाएंगे से बोड़ी स्ट्रेक्टर से अडर के साइज से आ बाद में कैसे अवेलेबल कर देंगे तो पहले हम यदी बात करें प्राइस रेंज की तो क्या प्राइस रेंज रहने हो लगी अठाशी जार रुपे अठासी हजार तो हमने देखा बखेलो नंबर फोर यहां और फिफ्ट जो बखेलो है वहां का और करेंगे तो इसकी ठीक है और आज यह 21-22 दिन की डिलिविरी का टाइम हो गया और आज दूद इसमें मलब 12 लिटर के आसपास दूद तयार है पर्शों श्याम को अम तो यहां पर मलब मेले से बोलते हैं जो कंशे बोलते हैं न वह चटके अटी है जी पर्शों श्याम को इसके निचे काफ कै मेल का आप यहां देख सकते हैं तो इसके सायर की बहुत जानका पशेती बुल अजी यह इसका सायर जो पंशाय ती बुल बताए तो क्या इसकी मिलक कपिस्टी और क्या प्राइस की रहने वाली मिलक के प्रेस्टी जीसकी लग बगत चोदा लिटर का सपास मानता हूं मैं च गाओं गुडाना जिला चर्खे दादरी जितेंदर शांगवान के यहां डेरी फार्म पर रही है तो यहां आपने एक से एक जो आपने पसुदन कवर किये हैं जो कि कुल मिलाकर पांच पसुदन तो काफी अच्छी डिटेल हमें यहां देखने को मिली और पूरी जो डिटेल इसके लिए आपके अभी बहुत बहुत धन्यवाद।